कोई धमकाने को आए उल्टा धमका देना कोई तुमको आँख दिखाए तो आँख दिखा देना हम भी मराव के बच्चे हैं उनको समझा देना हम भी मराव के बच्चे हैं उनको समझा देना सावित्री मासिक्षा की अलग जगा में काशी राम बन राजनीती संभाले शेर सा जिगर रखे जै भी मवाले बहुजन समाज के लोग अधिकतर एक गाना बहुत अच्छे से गाते हैं और वह यह गाते हैं भी मराव के बच्चे हैं उनको बतला देना और देश के अंदर ही नहीं पूरे देश प्रिदेश और विदेशों तक में एक गाना बहुत तेजी से धुम मचा चुका है और वह गायक हैं बहुजन समाज के लोग प्रिये गायक विजय कुमार सैनी जी आज हमारे साथ हैं विजय जी आपका हमारे चलन में स्वागत है थैंक यू सो मच्छ विजय जी आज आप बहुत बड़े सेलीबिटी बन गए बहुजन समाज के तो कई वार आपको गुरूर नहीं होता अपने आप पे कि मैं बहुजन समाज के लोगों से मैं देखता हूं बड़े कैजूली आप गले मिलते हैं बड़े हसके बात करते हैं चोटा होता है उसके साथ भी बैठके खा लेते हैं तो यह कैसे मैंनेज करते हैं आप सेलीबिटी भी हैं और बिल्कुल कैजूल भी आजाते हैं तो इसको बता हैं मैं इस बात को गुरूर से शुरू करता इनी लोगों ने अपनी पलकों पे बिठाया, अपने सर पे सजाया, अपने कंदे पे बिठाया, तो बिल्कु गुरूर तो जरूर होता है, और साथ में खाना, साथ में रहना, यह सब मस्ती करना, आज जो भी कुछ मतलब लोगों के अंदर एक पहचान आई है, लोग मुझे कहीं भी जाते हैं, लेके सासन से प्रसासन तक लोग विजय सैनिक से परिचित हैं आज, तो मुझे ऐसा लगता है कि अगर यह समाज ना होता, तो शायद मेरी पहचान भी ना होती, तो यह सब गलत धार ना है, ऐसा कहीं भी नहीं है, कि मतलब किसी से खाने में, रहने में प उन चिरागों में से हैं, विजय कुमार सैनी जी, विजय जी यू तो आपको धेरो सारे गाने, जितने भी गाने हैं, एक से बढ़कर एक होते हैं, लेकिन मैं वो गाना सुनना चाहूंगा, हमारी पब्लिक वो गाना सुनना चाहेगी, जो आपको सबसे यादा पसंद है, व लोगों के अंदर एनरजी आए, तो मैंने अपने समस्त बहुजन समाज को गीत दिया, संदेश के रूप में, उसमें हमने कहा, कोई धमकाने को आए, उल्टा धमका देना, कोई तुमको आँख दिखाए, तो आँख दिखा देना, हम भी मराव के बच्चे हैं, उनको समझा देना, हम भी मराव के बच्चे हैं, उनको समझा देना, वो समविधान निर्माता, पहचान बता देना, वो भारत भागय विधाता, उनको बतला देना, उनको समझा देना, हम भीमराव के बच्चे हैं उनको समझा देना और डेफिनेटली हमने बहुत सारी जगे लोगों को समझा दिया है ठीक है आप विजे कुमर सैने जी है हमारे साथ और इनका कितना खुबसूरत गाना है क्योंकि पहले बहुजन समाज की आवाजों को दबा दिया जाता था लेकिन यूट्यूब, फेस्बुक, जैसे माध्यम से अब इनकी गाने ही नहीं पूरे देश के अंदर बहुजन समाज की आवाज बहुत तेजी से चलती जली आ रही है और सबी लोग समझ गयें कि बाबा साहब दक्टर भीमरा अमेगर ने बहुजन समाज के लिए क्या कहा था उससे प्रेडित होके हमारे विजे कुमार सैनी साहब ने खुबसूरत गाना लिखा और जो बातों ही बातों के अंदर इतना हिट हो गया कि आज पूरा विदेशों तक से इनको कॉल आते हैं विदेशों तक से इनको आफ़र साते हैं वहाँ पे गाने के लिए विजे जी मैं एक गाना कोई ओर सुनना चाहूँगा वो भी क्योंकि जनता आपके जितने सुने वो कम है जितनी रात बीज जय पर गाने खतम नहीं हो पहेंगे बहुजन समाज के लेकिन फिर भी चाहूँगा एक गाना आप जरूर सुनाएं इसमें अपने बहुजन समाज के लिए जो जय भीम वाले लोग हैं जो जय भीम बोलते हैं अक्सर उनके लिए मैंने लिखा था जान भी लुटा दें जब अपनी पे आमें मिटी ये वतन की रे सर पे लगा में पूरुशो माहा पूरुशो के गीत हम जूम जूम गामें दुश्मन के टोटे कर डालें शेर सा जिगर रखे जै भीम वाले और इस गीत में हमने लिखा है जब पढ़ें अंबेड कर बन जामें बद लाले में उधम सिंग बन जामें बन के जोती बारे पूरा देश पढ़ामें सावित्री मा सिक्षा की अलग जगामें काशी राम बन राजनीती संभालें शेर सा जिगर रखें जैभीम वाले और होता भी यही है इस बहुजन समाज ने इस पूरे देश को डाइमंड बनाने काम करा है और ऐसे हमारी डाइमंड है विजे सेनी साब विजे जी आपने हमारे से बात करी मैं आखरी में और सवाल पोछूँगा आप अपने दर्शकों क् कि आगें जैब और मैं सिर्फ इतना कहना चाहाँगा कि आखर सिर्फ भारत में रहते हैं बाबा सहाब की संताने हैं हम बाबा जोती वाफूले की संताने हैं तो माता सावीत्री भाईए ने बहुत इंस्पा capatoon को को इंस्पायर किया है मैं चाहता हूं कि अगर हम पढ़लिक कर भी और सब कुछ हासिल करने के बाद ही सिर्फ शूद्र बने रहेंगे तो बिल्कुल ऐसा नहीं होना चाहिए हमको एक कंपलीट इंडियन बनकर आगे आना है हमें एक सच्चा भारती है बावा साप का सफूद बनकर आना हम हमें अपने अंदर से शुद्रता का भाव है वह खतम करके और एक अच्छे स्टेंड पर हमको खड़े होके आना है हमको यह गरीबी वाला यह लाचारी वाला जो भाव है हमें डिक हमें तक अच्छे स्टे निए नेर्ए भाव खुद नीडर बाहुजन लीटर बन सबसे पहले बहुजन समाज का डलित आता है वह आता है एसी कैटेग्री से सबसे आगे बढ़कर आता है तो और पहीन के विवाइब और घृम के लागे जाती है कि अभी तक जो यह नहीं दिया है हमारा एसी समाज लड़ रहा है और उसमें भी जार्टव कम्यूनिटी के लोग ही जादा उसको फोकस करते हैं क्योंकि उन्हों पता है कि अगर तुमने संविधान की रक्षा नहीं की तो तुमारे हाथ की जो रोटी है वो भी छीन ली जाएगी ओबी से समाज के पेट में थोड़ी रोटी पड़ी है इसलिए शायद वो भी पीछे है उसको अभी कोई परेशानी नहीं होती उन्हें अपने अधिकारों के बारे में जादा नौलिज भी नहीं है और थोड़ा सा जिसके घर में धंदौलत थोड़ी सी भी है उसको इन सब चीजों से कोई लेना देना नहीं है मुझे लगता है कि ये सब धारना गलत है OBC समाज को बहुत आगे आना चाहिए उन्हें नहीं पत जो मतलब हमारे समाज का सबसे बड़ा दुर्भाग्य यह हो रहा है कि हमको इस तरह से बांटा गया है कि OBC ये समझ के खुश है कि कम से कम मैं ऐसी से तो उपर हूँ बस यह जो डिस्क्रिमिनेशन किया गया है हमारे बीत में यही वह बठवा रहा है का सबसे उपर होता है वह बहुजन समाज होता है और उसी ने मुझे पैचान दिलाई है और उसी के लिए मेरा संपूर्ण जीवन समर्पित है मैं और मेरी पतनी दोनों ही टीचर हैं I am a principal in a school और मेरी बात को लोग सुनते भी हैं और as a singer, as a artist जैसे भी लोग मुझे देखते हैं मैं चाहूंगा कि एक दिन उन लोग को मेरी बात सुननी तो होगी और मेरे साथ आना होगा आपने हमारी चनल से बात करें इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद विजैजी आपका अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंड़ी का बटन बिल्कुल भी दवाना ना भूटें ताकि सभी लेटेस्ट खबरे पहुंच सकें आप पे सबसे पहले